Hello and welcome to Bihar PSC exam. मैं हूं आलोक सिंह और ये जो वीडियो है 2019 के महत्वपूर्ण पुरस्कार, इसमें आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। और अगर आप बिहार अमीन परीक्षा 2020 देने वाले हैं, उसमें अपीयर होने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, ठीक है। और एक चीज़ की आप लोगों का एक डॉट था कि एग्ज़ाम कब होगा, यानी कि इसका एडमिट कार्ड एक्चुअली में नहीं आ रहा है। तो देखिए, पहले से जो नोटिफिकेशन दिया गया था उसमें 15 और 16 फरवरी को एग्ज़ाम कंडक्ट कराना था। अब इसमें इसके पहले, इसके पाँच या एक सप्ताह पहले तो आ जाने चाहिए एडमिट कार्ड, अभी तक नहीं आया है। तो मे बी एक दो दिन में आपको ये एडमिट कार्ड भी मिल जाएगा, तो उसके लिए आप फ़िक्रमंद मत होइए और अपना तैयारी रखिए, बाकी चीज़ें छोड़ दीजिए, ठीक है। तो चलिए इसको शुरुआत करते हैं। तो इसकी शुरुआत करते हैं भारत रत्न 2019 से। इसमें प्रणब मुखर्जी जो हैं पूर्व राष्ट्रपति, इनको भारत रत्न 2019 मिला था। फिर नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका, ये जो दोनों हैं, ये दोनों मरणोपरांत इन दोनों को मिला है पोस्थुमसली। नानाजी देशमुख जो समाज सेवी थे, भूपेन हजारिका जो गायक थे। तो ध्यान रखिएगा, 2019 में तीन लोगों को भारत रत्न मिला था, 2020 में अभी तक ये अवार्ड नहीं मिला है। अगला है ऑस्ट्रेलिया ओपन 2019, जिसमें पुरुष एकल में नोवाक जोकोविच ने जीता था, जो कि सर्बिया के हैं, और महिला एकल में नाओमी ओसाका ने जीता था, जो कि जापान की हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, पुरुष सिंगल्स ही पूछता है, मेन सिंगल और विमेन सिंगल्स पूछता है, तो ये दोनों में ही ध्यान रखिएगा। अगला है फ्रेंच ओपन 2019 जो है, उसमें पुरुष एकल में राफेल नडाल ने जीता था, जो कि स्पेन के खिलाड़ी हैं। महिला एकल में एस्ले बार्टी, जो कि ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी हैं। यूएस ओपन जो है 2019, इसमें पुरुष एकल में राफेल नडाल ने जीता था, जो कि स्पेन से बिलोंग करते हैं, और महिला एकल में बियांका एंड्रेस्क्यू, जो कि कनाडा से बिलोंग करती हैं। अब बात करें इटालियन ओपन 2019 की, तो पुरुष एकल में राफेल नडाल, जो कि स्पेन से हैं, और महिला एकल में कैरोलिना प्लिस्कोवा, जो कि चेक गणराज्य से हैं। अब इन चारों को याद कैसे रखिएगा, तो देखिए तीन गो है ए एफ यू आई, ठीक है, Australian Open, French Open, US Open और आई से इटालियन ओपन। तो ये इसका ये क्रम पहले याद रखिए, ए एफ यू आई, इसका ये क्रम आप याद हो जाएगा। उसके बाद महिला एकल में पहले देख लीजिए, ठीक है, तो महिला एकल में एन ए ए सी, क्या हो जाएगा? एन ए ए सी नाक, नाक, नाक याद रखिए, सीधे सीधे नाक ध्यान रखेंगे। नाओमी ओसाका हो गया, एस्ले बार्टी हो गया, और उसके बाद ये एंड्रिस्क्यू हो गया, और सी से कैरोलिना हो गया, ठीक है, ध्यान रखिए हो जाएगा आपको। जैसे चारों ओपन 2019 का ये याद अगर रखेंगे तो A F U I F U, F U इसको कहिए। और इसका क्रम याद होने के बाद जब महिला एकल का याद रखना है कि कोई किसने महिला एकल जीता था, क्योंकि बहुत सारे कन्फ्यूज़न होंगे, तो उसमें महिला एकल में आपको याद रखना है एन ए ए सी। यहाँ से हो गया नाओमी ओसाका, एस्ले बार्टी, और यह हो गया एंड्रेस्क्यू, और सी हो गया कैरोलिना। पुरुष एकल में याद करना बहुत ही आसान है। पुरुष एकल में देखिए सिर्फ एक जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है इसको सिर्फ जीता है नोवाक जोकोविच ने, ठीक है, और बाकी सब सारा रोजर फेडरर ने, एन आर आर आर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पे ए एफ यू आई हो गया Australian Open, French Open, US Open, और यहाँ पे इटालियन ओपन। तो अगर पुरुष एकल याद करना है तो आर सॉरी हाँ ए एफ यू आई जो है उसके बाद यहाँ, यहाँ पे याद रखिएगा, और एन आर आर आर, ठीक है। फर्स्ट वाला में नोवाक जोकोविच, Rafael Nadal, Rafael Nadal, Rafael Nadal, ठीक है, याद हो जाएगा। Australia Open Novak जोकोविच, French Open Rafael Nadal, US Open Rafael Nadal, Italian Open Rafael Nadal, ठीक है, याद हो जाएगा दोनों। विमेंस, विमेंस में, विमेंस में एन ए ए सी याद रखना है, और मेंस में एन, दोनों एन से ही है, एन आर ट्रिपल आर रखना है, ठीक है। और वो तो याद हो, ये वाला याद होगा ही इसका क्रम एफ यू आई, बस याद हो जाएगा आपको इतना। अगला है इंडोनेशिया मास्टर्स खिताब 2019 में पुरुष एकल में एंडर्स एंटोनसेन डेनमार्क के जो हैं, और महिला एकल में साइना नेहवाल ने जीता था जो कि इंडिया की हैं, ठीक है। अब आ जाइए 2019 के नोबेल पुरस्कार में। तो 2019 का नोबेल पुरस्कार रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री के लिए मिला था जॉन गुड एनफ को, एम स्टेनली को, एम स्टेनली विटिंघम को, ठीक है, और अकीरा योशिनो को। मतलब केमिस्ट्री के लिए तीन लोगों को मिला है नोबेल पुरस्कार, ठीक है।
यहाँ देखिए मेडिसिन के लिए भी तीन लोगों को मिला है, विलियम केलिन, पीटर रैटक्लिफ और ग्रेग एल सेमेंजा। ठीक है, भौतिकी के लिए, फिजिक्स के लिए यहाँ भी तीन लोगों को मिला है, James Peebles, Michel Mayor, D D A R Queloz. ठीक है, D D A R Queloz. यहाँ पे ध्यान रखिएगा फिजिक्स के लिए James Peebles, Michel Mayor, D D A R Queloz. तो केमिस्ट्री, फिजिक्स और मेडिसिन के लिए देख लिया, सब सब में तीन तीन लोगों को मिला है नोबेल पुरस्कार 2019। पर शांति के लिए मिला है सिर्फ अबी अहमद अली को, जो कि इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, सिर्फ एक ही लोगों को मिला है शांति का पुरस्कार, अबी अहमद अली, जो कि इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं, ये भी ध्यान रखना है आपको। साहित्य यानी लिटरेचर के लिए किन्हें मिला है तो 2019 का Peter Handke award Peter Handke को मिला है। ठीक है, 2019 का किसे मिला है? पीटर हैंडकी को मिला है साहित्य के लिए। और देखिए 2018 का भी पुरस्कार जो है ना वो 2019 में ही मिला है ओल्गा टोकारचुक को। एक्चुअली में लिटरेचर का थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल रहता है ये इसका पुरस्कार, इसलिए ही 2018 का जो पुरस्कार था वो भी 2019 में ही दिया गया है। तो दोनों ही ध्यान रखना है कि 2018 के लिए पीटर हैंडकी को मिला है और दो हज़ार सॉरी 2019 के लिए पीटर हैंडकी को मिला है और 2018 के लिए ओल्गा टोकारचुक को। यह है अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स के लिए, यहाँ भी तीन लोग हैं, अभिजीत बनर्जी जो कि भारतीय हैं, एस्थर डुफ्लो, माइकल क्रेमर। ठीक है, इन तीन लोगों को मिला है अर्थशास्त्र के लिए, Abhijit Banerjee, Esther Duflo, Michael Kremer. अब नोबेल पुरस्कार का हो गया। अब साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 जो मिलता मिला वो कुछ इम्पोर्टेंट देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे लैंग्वेज के लिए दिया जाता है, बहुत सारे भाषाओं के लिए दिया जाता है, तो सारे भाषाओं के लिए याद रखना पॉसिबल है नहीं और वो, वो इम्पोर्टेंट भी नहीं है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम बस याद रखेंगे कुछ कुछ। तो हिंदी के लिए देखिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 मिला था नंद किशोर आचार्य को। इनका कविता एगो था छीलते हुए अपने को, इस कविता के लिए इन्हें मिला था। अंग्रेजी के लिए शशि थरूर को मिला था, ये बहुत ही आप जानते हैं पॉलिटिशियन है कांग्रेस से। एन एरा ऑफ डार्कनेस इनकी किताब का नाम था एन एरा ऑफ डार्कनेस, ये इन्हें अंग्रेजी के लिए मिला था। आप जानते भी हैं कि शशि थरूर का अंग्रेजी बहुत ही फेमस है हमारे देश में। संथाली के लिए मिला था कालीचरण हेम्ब्रम को, जो जिनका एक लघु कथा था शिशिर जली। ठीक है, शिशिर जली एक लघु कथा था जिनके लिए कालीचरण हेम्ब्रम को संथाली के लिए मिला था। और मैथिली भाषा के लिए कुमार मनीष अरविंद को मिला था, जो कि हैं किस चीज़ के लिए मिला था तो ये जिनगिक और आओन करैत, जिनगिक और आओन करैत कविता के लिए मिला था ये कुमार मनीष अरविंद को।
अब बेस्ट फीफा फुटबॉल 2019 किसे मिला है? तो फीफा ने अवार्ड जारी किया था बेस्ट फीफा फुटबॉल 2019। तो इसमें जो सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी थे वो थे लियोनेल मेसी, ठीक है, और सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी मेगन रापिनो। क्या नाम था? मेगन रापिनो महिला खिलाड़ी सर्वश्रेष्ठ फीफा के तरफ से, ये भी ध्यान रखिएगा। अब अंत में कुछ महत्वपूर्ण दिवस जान लेते हैं, ठीक है। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है और इस बार के 2020 के जो विश्व कैंसर दिवस का थीम था I am I will, ठीक है, क्या था? I am I will, ये थीम था, ध्यान रखिएगा। फिर 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है और 24 फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस और 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये था हमारा वीडियो 2019 के महत्वपूर्ण पुरस्कार का। और अगर आप अमीन की परीक्षा दे रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित हो सकता है। वैसे तो आप किसी भी एग्ज़ाम के अगर आपके नज़दीक में है, अभी अभी जनवरी फरवरी मार्च में अगर आपकी कोई भी एग्ज़ाम है तो 2019 से आपका current affairs आपसे पूछेगा ही पूछेगा, तो ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसका आपको अगर Pdf चाहिए तो आप फेसबुक पे जाइए, नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप फेसबुक पे जाकर लाइक करना है, ये ध्यान रखिएगा, लाइक करना है। और वहाँ पे दो बटन आता है, एक लाइक का और एक फॉलो का, तो प्लीज़ एंड प्लीज़ फॉलो को कुछ मत कीजिएगा, आप लाइक कीजिएगा, वो खुद पे खुद फॉलो भी हो जाएगा ऑटोमेटिकली। बट पहले फॉलो पर नहीं करना है कुछ भी, सिर्फ आप लाइक पे बटन पे क्लिक करिए और हो जाएगा सारा कुछ। और फेसबुक पे ये मैं Pdf प्रोवाइड कर दूंगा आपका, ठीक है। तो चलिए फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then keep studying.